इस वीडियो में हम बात करेंगे computer सामान्य परिचय डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर, जो कि पहले यह नाम बीटीसी के नाम से था। तो उसमें एक सब्जेक्ट होता है आपका computer, उससे बेसिक इन्फॉर्मेशन से मतलब ही क्वेश्चन बनते हैं, ज़्यादा टफ नहीं आता computer का। तो मैं अभी तो मतलब बीटीसी की बुक नहीं लिया है मैंने, लेकिन ये लूसेंट की बुक है, उससे मैं एक वीडियो बना रहा हूँ पहले चैप्टर का। तो देखते हैं इसमें क्या-क्या बेसिक इन्फॉर्मेशन है चैप्टर वन में। जनरल इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। What do mean by the computer. Computer है क्या? अक्सर लोग सोचते हैं कि computer एक सर्वशक्तिमान सुपरमैन की तरह है, परंतु ऐसा नहीं है। यह केवल एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। ठीक है, ये क्या होती है? स्वचालित एक मशीन है जो तीव्र गति से कार्य करती है। ठीक है, और कोई गलती नहीं करता है। इसकी क्षमता सीमित है। यह अंग्रेजी शब्द computer से बना है, कंप्यूट से बना है, जिसका अर्थ गणना करना, ये याद रखिएगा। देखिए डीएलएड में क्या होता है, बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन आती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से पूछा जाता है, तो आपको छोटी-छोटी चीज़ें भी computer की ध्यान रखनी है। जैसे आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि आ, <clears throat> सो, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन था कि यह इसकी क्षमता सीमित है या अंग्रेजी के शब्द कंप्यूट से बना है, जिसका अर्थ, जिसे पूछा जा सकता है कि computer का अर्थ क्या होता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना गणना करना। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। एक दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि हिंदी में computer को क्या बोलते हैं, हिंदी में इसे क्या बोलते हैं, संगणक बोलते हैं। ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बन जाते हैं, पहला गणना करना, दूसरा है संगणक। इसी तरीके से आपके ऑब्जेक्टिव भी रहेंगे। अभी कुछ दिनों में मैं ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन भी करा दूंगा, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। अभी मैं थ्योरेटिकल की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, इसकी थ्योरी के बारे में। ठीक है, आगे देखते हैं। इसका उपयोग बहुत सारे सूचनाओं को प्रोसेस करने, मतलब बताने, करने, इकट्ठा करने के लिए होता है। मतलब इसका उपयोग बहुत सारी सूचनाओं को प्रोसेस करने तथा इकट्ठा करने के लिए किया जाता है। computer एक यंत्र है, ये भी याद रखिएगा, जो डेटा संग्रह करता है, मतलब डेटा को कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है। इसे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के अनुसार, इसे सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिमाण के लिए प्रोसेस करता है। यहाँ पे फिर से देख लेते हैं, इसे सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिणाम के लिए प्रोसेस करता है। ठीक है, जो जो मेन पॉइंट में बोले जा रहा हूँ उस चीज़ को आप ध्यान करिएगा। ठीक है, अगला है, computer को कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई है। इसकी स्मरण शक्ति मनुष्य की तुलना में उच्च होती है। तो सभी को पता है computer की तरह आपका दिमाग नहीं का, मतलब computer अलग चीज़ है, वो बहुत तेज़ी से वर्क करता है, तो मनुष्य के दिमाग से ज़्यादा तेज़ी से चलता है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो यहाँ ये वाली लाइन में कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं, इतना तो बेसिक चीज़ें पता रहती हैं सबको। यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरू हो रहा है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं डीएलएड में। क्वेश्चन यहाँ पे पहली थ्योरी computer संबंधी प्रारंभिक शब्द डेटा है। यह एक व्यवस्थित आंकड़ा या तथ्य है, यह प्रोसेस के पहले की अवस्था है। साधारणतः डेटा को दो भागों में विभाजित किया गया है, एक होता है संख्यात्मक डेटा और एक होता है अल्फ़ा न्यूमेरिक डेटा। तो देखिए डाटा क्या होता है, यह अव्यवस्थित आंकड़ा या तथ्य है जो प्रोसेस के पहले की अवस्था है। तो यहाँ पे जो पहला टाइप है, फिर आपको इस पॉइंट से समझ में आएगा संख्यात्मक डाटा। जैसे आप computer में क्या करते हो, computer में जनरली क्या होता है कि इस तरह के डेटा में जीरो से नाइन तक के अंकों का प्रयोग होता है। जैसे आप नंबर डालते हो, हम जैसे computer चलाते हैं, बैंक में यूज होता है तो वहाँ पे किसी का बैलेंस है नाइन थाउजेंड रुपीज़ या टू थाउजेंड, टेन थाउजेंड जो भी हो व्हाटएवर, तो वहाँ पे आप क्या करते हो, इन नंबरों का ही यूज करते हो, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं संख्यात्मक डाटा यूज कहाँ कहाँ पे होता है। यहाँ पे दिया भी गया है कर्मचारियों का वेतन, जैसे किसी का वेतन सेंड करना है, मान लीजिए किसी की सैलरी है फाइव थाउजेंड तो उसको सेंड करना है, या टेन थाउजेंड जो भी हो, उसको अगर उसके अकाउंट में सेंड करना है तो आपका अमाउंट आप इस तरीके से computer में फिल करते हो, उसके बाद आप सेंड करते हो उसके अकाउंट में बाय the computer. परीक्षा में प्राप्त अंक, जैसे आपके नंबर दिए जाते हैं परीक्षा में, तो कंप्यूटराइज आजकल computer के थ्रू ही बन के आ रहा जाता चीज़ें सभी चीज़ें, तो आप देखोगे कि वहाँ पे computer में यही सब न्यूमेरिक वर्ड रहते हैं जीरो से नाइन तक। फिर इसके बाद आता है जनगणना में, और फिर रोल नंबर, अंकगणितीय संख्याएँ, जैसे कोई क्वेश्चन वोश्चन मैथ्स से रिलेटेड हुआ तो उसमें भी नंबर का यूज किया जाता है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डेटा का मतलब एक होता है कि यह अव्यवस्थित आंकड़ा या तथ्य है, यह प्रोसेस के पहले की अवस्था है। साधारणतः डेटा को दो भागों में बांटा गया है। तो यहाँ से आपको ज़्यादा बेटर, यहाँ पे बस इतना याद रखना कि ये अव्यवस्थित आंकड़ा या तथ्य है, कोई फिक्स नहीं रहता, अव्यवस्थित बोलते हैं इसको, व्यवस्थित नहीं है, अव्यवस्थित आंकड़ा या तथ्य है। फिर दूसरा देखिए, पहला तो समझ में आ गया आपको कि संख्यात्मक डाटा computer में रहता है, ये दो तरीके के बात हो रही है यहाँ पे। अल्फ़ा न्यूमेरिक में क्या होगा, इस तरह के डेटा के अंकों, अक्षरों या चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। जैसे एड्रेस के लिए ए से जेड तक के अल्फ़ाबेट होते हैं, तो आप एड्रेस लिखोगे तो वहाँ पे अल्फ़ाबेट की रिक्वायरमेंट होगी, ज़रूरत होगी, तो एड्रेस में A double D R E double S आप वहाँ पे स्पेलिंग डालते हो तो ये आपके अल्फ़ा न्यूमेरिक डाटा हो गए, ठीक है। क्लियर होना चाहिए सबको। एंड uh, सूचना देखते हैं। सूचना है इंफॉर्मेशन, सेकंड पॉइंट, यह अव्यवस्थित डेटा का प्रोसेस करने के बाद प्राप्त परिणाम है। ये इंफॉर्मेशन जानकारी, यह व्यवस्थित डेटा का प्रोसेस कर दिया, जैसे आपने आ, मतलब आपको कोई क्वेश्चन बनाना है या, या एक तरीके से बोल सकते हैं कि अव्यवस्थित डाटा का प्रोसेस आपने प्रोसेस कर दिया, उसके बाद प्राप्त परिणाम जो होती है उसे क्या बोलते हैं, सूचना बोलते हैं, जो व्यवस्थित होता है।
अब ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है computer की विशेषताएं। computer तीव्र गति से कार्य करता है, अर्थात समय की बचत करता है, यह त्रुटि रहित कार्य करता है। थर्ड पॉइंट, यह स्थायी तथा विशाल भंडार क्षमता की सुविधा देता है। मतलब computer में आप ढेर सारी जीबी कलेक्ट, मतलब ढेर सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। त्रुटि रहित का मतलब समझ रहे हो? त्रुटि रहित का मतलब जैसे आप computer में जितने भी नंबर ऐड करना है, मान लीजिए five thousand, two thousand, ten, five, six, जो भी ऐड करोगे तो ऐसा नहीं कि आंसर गलत देगा, हमेशा जो भी नंबर डालोगे आंसर आपको हमेशा सही ही मिलेगा। तो ये computer की जो भी विशेषताएं हैं। तीव्र गति से चलता है ये तो आपको पता है। फिर इसके बाद फोर्थ पॉइंट देखेंगे, यह पूर्व निर्धारित निर्देशों के अनुसार तीव्र निर्णय लेने में सक्षम है। जैसे जिस तरीके की प्रोग्रामिंग की जाती है computer में, मान लीजिए पहले से जो जिस तरीके का इन्फॉर्मेशन उसे दिया गया है कि ये चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं, तो जो पहले के अनुसार निर्देश दिए गए हैं उसके अनुसार वो तीव्र निर्णय लेने में सक्षम होता है। मतलब उस टाइप के अगर आप जानकारी लेना चाहोगे तो बहुत तेज़ी से काम करता है। ये तो हो गया आपका computer की विशेषताएं। अब बात करेंगे computer के उपयोग, कहाँ कहाँ computer के उपयोग किया जाता है, ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन एक बार रफली मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ। देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में यूज होता है, वैज्ञानिक अनुसंधान के क्षेत्र में, रेलवे तथा वायुयान के आरक्षण के क्षेत्र में, बैंक में, रक्षा के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, प्रशासन। जैसे आपको क्वेश्चन डीएलएड में आ सकता है कि computer का उपयोग किया जाता है, तो चार ऑप्शन दिया रहेगा, या अब दो तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, उपयोग किया जाता है और एक हो सकता है उपयोग नहीं किया जा सकता। तो चार उपयोग किए जाने वाले दे देंगे और एक ऐसा ऑप्शन रहेगा जो कि उपयोग में नहीं आता। तो आपको ध्यान रखना है इस बात का। तो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं computer के जितने उपयोग हो रहे हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे देख, आपने देख लिया सारी चीज़ें। यहाँ पे बैंक हो गया, रक्षा, व्यापार, प्रशासन, चिकित्सा, आजकल साइंस मतलब जो आपका जैसे स्कैनिंग स्कैनिंग मतलब डॉक्टरी लाइन में डॉक्टर क्या कहते हैं, चिकित्सा के क्षेत्र में, प्रकाशन, संचार, मनोरंजन, हर जगह computer का यूज किया जाता है गेम वेम खेलने में, ठीक। After that we will discuss about computer, function of a computer. आगे देखते हैं computer के कार्य। फंक्शन ऑफ computer में क्या है, सबसे पहला है डेटा संकलन, सेकेंड है डेटा संचयन, फिर यहाँ पे थोड़ा सा मतलब नंबरिंग में मिसिंग हो गया है, ये टू है, ये थ्री होगा, ठीक। अगला है डेटा संसाधन एंड डेटा निर्गमन। आगे देखते हैं डेटा प्रोसेसिंग और इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। कम ये थोड़ी छोटी सी थ्योरी है, देख लेते हैं, मतलब खास यहाँ से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, फिर भी देखते हैं।
computer के निर्माण से पहले निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए डेटा का संकलन, संचयन, संसाधन और निर्गमन हस्तचालित विधि से होता है। मतलब computer जो चलाया जाता है उसका विधि है ये, हस्तचालित विधि से होता है, जिसे हम हाथों से चलाते हैं ना, जिसे डेटा प्रोसेसिंग कहते हैं। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, इन सभी कार्यों के लिए computer का उपयोग होने लगा। इसे इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग ईडीपी, ये थोड़ा सा याद रखिएगा, ईडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, ईडीपी इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक। डेटा प्रोसेसिंग का मुख्य लक्ष्य अव्यवस्थित डाटा से उपस्थित डेटा प्राप्त करना है, जिसका उपयोग निर्णय लेने में किया जाता है। जैसे आपको क्या होता है, इनकमिंग डाटा, इनपुट, फिर आपका प्रोसेस होता है, फिर आउटपुट मिलता है, उसके बाद आउटगोइंग इन्फॉर्मेशन मिलती है। ये कुछ इतना मतलब ये वाला पॉइंट जो है आपका बहुत ख़ास नहीं था ये पूरा, बस यहाँ पे एक आप ये इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा और ये निर्गमन हस्तचलित विधि याद रखिएगा, बस दो चीज़ें यहाँ पे खास हैं। लेकिन यहाँ अब आगे का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनता ही बनता है, यहाँ से आपको ध्यान से सुनना है। फिर इसके बाद देखते हैं computer सिस्टम। यह उपकरणों का एक समूह है जो एक साथ मिलकर डेटा प्रोसेस करते हैं। computer सिस्टम में अनेक इकाइयाँ होती हैं, इनका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग में होता है। बुनियादी computer प्रोसेसिंग चक्र में इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट शामिल होते हैं। इनपुट यूनिट क्या होती है, इनपुट यूनिट के बारे में अब शुरू हो रहा है यहाँ पे मेन पॉइंट। इनपुट यूनिट वैसी इकाई जो यूज़र से डेटा प्राप्त कर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को इलेक्ट्रॉनिक पल्स के रूप में प्रभावित करता है, जैसा कि ऑटोमेटिक टेलर मशीन। ये होता ये होता है एटीएम का full form, automatic teller machine में हम जब निकासी के लिए जाते हैं तो हमें pin number, personal identification number डालना होता है। मतलब इनपुट क्या है, जैसे हम जाते हैं पैसे निकालने के लिए एटीएम में, एटीएम का यहाँ से इम्पोर्टेंट पॉइंट है आपका एटीएम का फुल फॉर्म, ठीक है, ऑटोमेटिक टेलर मशीन ये आ सकता है। तो ये एग्जांपल में बताया गया है कि जो इनपुट हम देते हैं computer को किस तरीके से देते हैं। जैसे हम पैसे निकालने जा रहे हैं एटीएम पे, तो वहाँ पे हम जैसे हम स्टार्टिंग में हमारा जब हम प्रोसेस कम स्टार्ट करते हैं तो उसमें आपको पिन माँगता है, मतलब आपको आपकी जो यहाँ पे दिया गया है ना पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये आपका पिन होता है। तो ये भी याद रखिएगा, पिन का फुल फॉर्म ये भी आ सकता है। पिन जो आप पिन नंबर होता है, पिन ये personal information sorry personal identification number, ये भी याद रखिएगा। दोनों का फुल फॉर्म, एटीएम का भी और पिन का भी। तो पिन हम डालते हैं तो जो हम पिन नंबर डालते हैं इसी को बोलते हैं इनपुट यूनिट, ठीक है। फिर उसके लिए इनपुट इकाई के रूप में फीडबैक का उपयोग किया जाता है। फिर G I G O, garbage in garbage out, computer विज्ञान में एक कॉन्सेप्ट है जो बताता है कि इनपुट की एक्यूरेसी पर आउटपुट की एक्यूरेसी निर्भर करती है। ठीक है, तो आपको इनपुट समझ में आ गया होगा। इनपुट क्या होता है, वैसी इकाई जो यूजर से डेटा प्राप्त कर कर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को, ये थोड़ा सा याद रखना किस फॉर्म में भेजता है, इलेक्ट्रॉनिक पल्स के फॉर्म में। यूज़र से डेटा प्राप्त कर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू जो होता है, सीपीयू को इलेक्ट्रॉनिक पल्स के रूप में प्रवाहित करता है। जैसे कि एग्जांपल में दिया गया, एटीएम में जब हम पैसे निकालने जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है कि हम पहले पिन डालते हैं। तो आपको दो चीज़ यहाँ याद रखना है, एटीएम का full form automatic teller machine और पिन का पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। और जी आई जी ओ, इसका भी फुल फॉर्म याद रखना है, garbage in garbage out, garbage in garbage out. तो इनपुट जो भी हम पिन वहाँ पे डालते हैं तो ये आपका इनपुट हो जाता है। आगे है central processing unit, very very important, CPU, brain of the computer भी बोला जाता है इसे। इसे प्रोसेसर भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, प्रोसेसर भी कहते हैं। यह इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोचिप है जो, यह एक electronic micro micro electronic microchip है जो डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलते हुए प्रोसेस करता है। इसे computer का ब्रेन भी कहा जाता है। ये बहुत बार क्वेश्चन डीएलएड में आ चुका है, computer का ब्रेन किसे कहते हैं, तो ये सीपीयू का। और ये भी क्वेश्चन आ चुका है कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यह computer सिस्टम के सारे कार्यों को नियंत्रित करता है। जैसे क्वेश्चन आ गया कि computer के सारे कार्य को कौन नियंत्रित करता है, तो कौन करता है, सीपीयू। तथा यह इनपुट को आउटपुट में रूपांतरित करता है। क्वेश्चन आ सकता है कि इनपुट को आउटपुट में कौन रूपांतरित करता है, सीपीयू। यह इनपुट यूनिट तथा आउटपुट यूनिट से मिलकर पूरा computer सिस्टम बनाता है। सीपीयू ब्रेन बोला जाता है, तो यही क्या करता है, इनपुट यूनिट तथा आउटपुट यूनिट से मिलकर पूरा computer सिस्टम बनाता है। बहुत इंपॉर्टेंट, अगर मैं मतलब अगर आप computer के कुछ पॉइंट छोड़, अगर ये पॉइंट याद रखो तो एक क्वेश्चन तो यहाँ से आपका बन जाएगा। आगे है इंस्ट्रक्शन चक्र, इंस्ट्रक्शन साइकिल बोलते हैं इसको। <clears throat> किसी भी computer की बुनियादी संचालन प्रक्रिया है जिसे फैच डिकोड एग्जीक्यूट साइकिल भी कहा जाता है। इस प्रक्रिया में computer अपनी मेमोरी से प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है। इस प्रक्रिया में computer मेमोरी जो लगी होती है उससे प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है तथा निर्देशानुसार कार्य करता है। यह प्रक्रिया सीपीयू के द्वारा बूटअप से computer के बंद होने तक लगातार चलता रहता है। ठीक है, प्रत्येक computer में सीपीयू में भिन्न भिन्न इंस्ट्रक्शन पर आधारित अलग अलग साइकिल हो सकते हैं, परंतु निम्नलिखित साइकिल के लगभग समान होते हैं। मतलब ये बोलना बोलना चाह रहे हैं कि सीपीयू के भिन्न भिन्न इंस्ट्रक्शन पर आधारित अलग अलग साइकिल हो सकते हैं, लेकिन निम्नलिखित साइकिल के लगभग मतलब कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो कि लगभग समान ही रहते हैं। पहला सीपीयू जैसे fetch instruction, CPU memory address के इंस्ट्रक्शन प्राप्त करता है और उन्हें इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में रखता है। इंस्ट्रक्शन मतलब जानकारी होता है, ठीक है। प्रोग्राम काउंटर को दूसरे इंस्ट्रक्शन के एड्रेस में रखने के लिए आदेश करता है। देखिए ये सब खास इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं बता दे रहा हूँ। आगे है डिकोड इंस्ट्रक्शन। इसमें क्या होता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में मौजूद, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर मतलब जानकारी का जो रजिस्टर है, इसमें इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में मौजूद इनकोड इंस्ट्रक्शन को ओबी डिकोडर के द्वारा इंटरप्रेट किया जाता है, ठीक। आगे देखते हैं एग्जीक्यूट द इंस्ट्रक्शन, ये कैसे किया जाता है। सीपीयू की कंट्रोल यूनिट को निर्देशानुसार उसे एएलयू में गणितीय या तार्किक कार्यों रजिस्टर से मान प्राप्त करने व वापस परिणाम को रजिस्टर में लौटाने का संकेत भेजता है। यह साइकिल बार बार दोहराया जाता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के निम्नलिखित भाग होते हैं। देखिए यहाँ पे ये पॉइंट कुछ खास नहीं थे, फिर भी आप देख लेना। अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जब कराएंगे तो बता देंगे किस तरीके से क्वेश्चन आपके आते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे और ज़्यादा आइडिया होगा, लेकिन अभी जहाँ जहाँ पे मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो सीपीयू होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू का फुल फॉर्म है ये, तो आपको हिंदी में भी लिख सकता है, इंग्लिश में भी आ सकता है। इनपुट मतलब ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ऑब्जेक्टिव में ऑब्वियसली देखा जाता है कि मतलब आपका जो डीएलएड होता है उसमें हिंदी में ही ज़्यादातर लिख के आ जाता है, लेकिन कभी-कभी सीपीयू तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन आपका जो फुल फॉर्म रहेगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट हिंदी में आ सकता है या इसी को इंग्लिश में भी लिख के दे सकते हैं वो लोग। फिर इनपुट होता है यहाँ पे central processing unit, arithmetic logic unit, control unit, main memory, ये सब चीज़ें यहाँ पे होती हैं और यहीं से क्या आता है, आउटपुट आता है, ठीक है। ये सभी पार्ट किसके हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के। अब वन बाय वन हम यहाँ पे देखेंगे। अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ये भी इंपॉर्टेंट है, ए एल यू बोलते हैं इसको, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, इसका भी फुल फॉर्म पता होना चाहिए। फिर ये इंपॉर्टेंट है, जैसे आपका सी पी यू इंपॉर्टेंट था वैसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ से फिर क्वेश्चन इसी पॉइंट से बनते हैं क्वेश्चन। एक तो सी पी यू से ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, फिर यहाँ से अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी कि ए एल यू, इसका फुल फॉर्म याद रखिए। इसका उपयोग अंकगणितीय तथा तार्किक गणना में होता है। Arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, तो ध्यान रखिएगा इसका उपयोग क्या होता है, जो मैथमेटिकल टर्म होते हैं अंकगणितीय तार्किक गणना में होता है। अंकगणितीय गणना के अंतर्गत जैसे जोड़, घटाना, गुणा, भाग इत्यादि के तार्किक गणना के अंतर्गत तुलनात्मक गणना जैसे कि less than, greater than, equal to, हाँ या ना आदि इत्यादि आते हैं। समझ में आ गया।
ए एल यू क्या करता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट क्या करता है, इसका उपयोग अंकगणितीय तथा तार्किक गणना में होता है, जैसे कि जोड़ घटाना, गुणा भाग इत्यादि, या फिर greater than, less than, equal to या यस या नो के इत्यादि फॉर्म में किया जाता है। ये होता है आपका अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। फिर इसके बाद कंट्रोल यूनिट, यहाँ से तीनों पर, यहाँ से जो चल रहा है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला सी पी यू, फिर इसके बाद यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आगे कंट्रोल यूनिट, इसका भी फुल फॉर्म याद रखिएगा, इसे बोलते हैं सी यू. यह computer के सारे कार्यों को नियंत्रित करता है। जैसे आपको एग्जाम में भी आ सकता है कि arithmetic logic unit A L U का काम क्या होता है, तो वहाँ पे ऑप्शन में रहेगा कि इसका अंकगणितीय, इसका आपका जो होगा क्वेश्चन, मतलब इस तरीके आ सकता है कि इसमें आ सकता है कि आ, यहाँ पे लिखा है ना अंकगणितीय तथा तार्किक गणना में, या फिर जोड़ घटाना गुणा भाग, जिस तरीके से आपको ऑप्शन में दिया रहेगा वहाँ पे उस तरीके से देख लेना। यह computer के सारे कार्यों को नियंत्रित करता है तथा computer के सारे भागों में जैसे input, output, devices, process, processor इत्यादि के सारे गतिविधियों के बीच तालमेल बैठाता है। कंट्रोल यूनिट, कंट्रोल नाम ही पता है, नाम से लग रहा है कंट्रोल करता है ये, तो ये क्या करता है कि नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है पूरे computer के जो इनपुट है, आउटपुट है, डिवाइसेस हैं, प्रोसेसर है, इन सबको ये कंट्रोल करने का काम करता है या तालमेल बोलेंगे। ठीक, आगे है मेमोरी यूनिट क्या होता है, ये भी इम्पोर्टेंट है थोड़ा सा, मतलब ठीक है ये भी। यह डेटा तथा निर्देशों के संग्रह करने में प्रयुक्त होता है। यह मतलब कि इकट्ठा में, मेमोरी यूनिट का मतलब होता है कि जैसे जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जैसे हम कोई फाइल है हमारे पास, पीडीएफ है या जो भी चीज़ें हैं, आपने कोई सॉन्ग डाउनलोड किया है या मान लीजिए कि कुछ कॉलेज से इंफॉर्मेशन मिली है, तो आप computer में कहाँ रखते हो, तो इसी मेमोरी यूनिट में। यह डेटा तथा निर्देशों के संग्रह करने एंड संग्रह करने में प्रयुक्त होता है। इसके दो वर्गों में प्राइमरी तथा सेकेंडरी, दो टाइप की मेमोरी होती है, primary memory and secondary memory में विभाजित करते हैं। जब computer कार्यशील रहता है, अर्थात तो वर्तमान में उपयोग हो रहे डेटा तथा निर्देश का संग्रह प्राइमरी मेमोरी में होता है और सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग बाद में उपयोग होने वाले डेटा तथा निर्देशों को संग्रहित करने में होता है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये जितना तीन, तीन पॉइंट मैंने बताया है, पहला arithmetic logic unit very important, control unit ये भी इंपॉर्टेंट है, मेमोरी यूनिट ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये दो पार्ट होते हैं, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। अब देखिए, जब computer कार्यशील रहता है, जब computer चलता रहता है, अर्थात वर्तमान समय में उपयोग हो रहे डेटा तथा निर्देश का संग्रह प्राइमरी मेमोरी में होता है। मतलब जैसे computer चल रहा है, जब तुरंत चल रहा है, जैसे एकदम आपने अभी computer चला दिया, तो इस टाइम का जो डेटा तथा निर्देश रहे, अर्थात वर्तमान में उपयोग हो रहे डेटा तथा निर्देश का संग्रह प्राइमरी मेमोरी में होता है और सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग बाद में उपयोग होने वाले डेटा तथा निर्देशों को संग्रहित करने में होता है, ठीक। आता है फिर आउटपुट यूनिट। आउटपुट यूनिट क्या होता है? वैसी इकाई जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में डेटा लेकर उसे यूज़र को समझने योग्य बनाता है। जैसा कि जब हम सुपर मार्केट में बिल अदा करते हैं तो हमें रसीद प्राप्त होती है, तो जो रसीद होती है उसी को बोला जाता है कि आउटपुट फॉर्म में ये बाहर आ रहा है। जैसे आप मॉल में जाओगे, शॉपिंग करोगे, तो वहाँ पे क्या होता है कि जैसे आपने पूरी मतलब जो भी ख़रीदा आपने, घर का राशन ले लिया आपने, या फिर जो बिस्किट्स चॉकलेट या जो भी सब चीज़ें ले ली, तो आपको एक लिस्ट मिलेगी। तो वो लिस्ट क्या होती है, कंप्यूटराइज आती है। तो वही चीज़ बताया जा रहा है। तो ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से डेटा लेकर उसे यूज़र को समझने योग्य बनाता है। जैसा कि जब हम सुपरमार्केट में बिल अदा करते हैं तो हमें रसीद प्राप्त होता है और यह एक आउटपुट का रूप होता है। बस ये बताने की कोशिश कर रहा है आउटपुट है क्या। आप जैसे बैंक में जा मतलब computer से निकली हुई रसीद जैसे प्रिंट आउट के फॉर्म में, यह आउटपुट उपकरण प्रिंटर से प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये था computer का फर्स्ट क्लास बेसिक इन्फॉर्मेशन थी चैप्टर वन में। आगे वाली क्लास हम आगे डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे थोड़े छोटे मोटे क्वेश्चन भी हैं एक दो, लेकिन यहाँ पे मतलब दूसरी बुक है तो अलग काफ़ी टफ भी क्वेश्चन है, लेकिन मैं सिंपल कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिखा देता हूँ जो आपको मतलब अभी जो क्वेश्चन यहाँ पे, जैसे एटीएम हो गया। एटीएम क्या होते हैं? बैंक की शाखाएं, बैंकों के स्टाफ युक्त काउंटर, बिना स्टाफ के नज़दीक नकदी देने। तो ये भी यही आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। एटीएम से हम क्या करते हैं, नकदी निकालते हैं, कोई स्टाफ स्टाफ नहीं होता है यहाँ पे। जैसे यहाँ पे डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है, तो यहाँ पे computer की कार्य प्रणाली, जो computer चलता रहता है उस फॉर्म में बोला जाता है, ठीक है। तो इसका मैं अलग से इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन है बहुत अलग तरीके, जैसे यहाँ पे देखिए दिया है छोटा सा क्वेश्चन, computer क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन, पावर मशीन, मानव मशीन, विद्युत मशीन, इनमें से कोई नहीं। तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा मैं डीएलएड वाली बुक से बनाऊंगा, क्योंकि इसमें बहुत।